Viewers, my name Rizwan Cheema, welcome back with another video of Capital Smart City. आज के इस वीडियो में आपको मैं overseas prime sector G के हवाले से एक्सप्लेन करूंगा। सेक्टर जी में ओवरऑल जो डेवलपमेंट का स्टेटस है वो कहाँ स्टैंड करता है एंड सेक्टर जी में किस साइज़ के प्लॉट हैं, डायमेंशन के प्लॉट किस डायमेंशन के प्लॉट हैं और इनका ओवरऑल जो स्टेटस है डेवलपमेंट का वो कहाँ स्टैंड करता है एंड इसकी प्रीवियसली डेवलपमेंट देखी जाए तो कितनी अच्छी डेवलपमेंट अब तक स्मार्ट सिटी में इस सेक्टर जी में हो चुकी है। तो सबसे पहले बात करें सेक्टर जी में साइज़ ऑफ प्लॉट की। पहले चार साइड्स की बात कर लेते हैं। नॉर्थ साइड पे इसके बनता है सेक्टर ई, ईस्ट साइड पे इसके चक्री रोड एंड कमर्शियल्स, इसकी वेस्ट साइड पे बनता है सेक्टर एच और इसकी साउथ साइड पे बनता है आपके मेन 180 फीट रोड और 180 फीट रोड के साथ आपके बैक साइड पे कमर्शियल भी बनते हैं। तो लोकेशन वाइज गेट गेट के बिल्कुल साथ जो ब्लॉक आता है, सबसे प्राइम लोकेशन का ब्लॉक, वो सेक्टर जी बनता है। सेक्टर जी में प्लॉट सिर्फ दस मरला के प्लॉट्स हैं और दस मरला के जितने प्लॉट्स हैं, यहाँ पे मैं स्ट्रीट व्यू दिखा देता हूँ कि यहाँ पे दस मरला के जितने प्लॉट्स हैं वो तमाम के तमाम प्लॉट जो हैं डेवलप्ड हैं और पोजेशनेबल हैं। इनमें एज सच कोई प्लॉट भी ऐसा नहीं है कि जिसमें पोजेशन अवेलेबल ना हो। अगर आप लेट से इसको कंसिडर करें उस पॉइंट ऑफ व्यू से पोजेशन आपने लेके घर बनाना है तो आपको सूटेबल जो तरीन ब्लॉक बनता है वो ये वाला ब्लॉक बनता है। तो इस लिहाज से सेक्टर जी में अगर आप लेट से जी इंटरेस्टेड हैं या आपका प्लॉट है तो उसको रिटेन करें तो आपको ज़ाहिर सी बात आने वाले दिनों में सबसे ज़्यादा बेनिफिट मिलेगा, क्योंकि इसकी इंस्टॉलमेंट प्लान था साढ़े तीन साल का और साढ़े तीन साल में से अभी तक तकरीबन डेढ़ साल गुजरा और सारा का सारा ब्लॉक रेडी हो गया है और पोजेशनेबल है। और यहाँ पे इनफैक्ट मेन रोड पे ये वाले जो हैं वन कनाल के विलास भी यहाँ कंस्ट्रक्ट हो रहे हैं। तो सोसाइटी की तरफ से इस ब्लॉक की प्रोमिनेंसी आप इससे अंदाज़ा लगा सकते हैं कि मेन रोड भी रेडी है, कारपेटेड है मुकम्मल रोड, और इस रोड के साथ ये वाले विलास भी बन रहे हैं और पूरे का पूरा ब्लॉक जो डेवलप्ड है और पोजेशनेबल है। जहाँ तक चार साइड्स की बात हुई, मैंने स्टार में आपको बता दिया कि इसकी चार साइड पर क्या चीज़ लोकेट करती है। अब बात करते हैं जी इसमें प्लॉट के साइजेस की। इसमें सिर्फ एक ही साइज़ के प्लॉट मौजूद हैं, सिर्फ कुछ माँ सिवाय चंद प्लॉट्स के जो कॉर्नर प्लॉट्स हैं, जैसे सिक्सटी फाइव विद एक्स्ट्रा लैंड ये बारह मरला का होगा, जैसे प्लॉट नंबर फोर्टी वन बारह मरला का होगा क्योंकि corner plot with extra land है। तो इसके अलावा बाकी जितने प्लॉट्स हैं वो तमाम के तमाम प्लॉट्स दस मरला के हैं। दस मरला की डायमेंशन की बात की जाए तो दस मरला की डायमेंशन बनती है पैंतीस बाय पैंसठ, जिसमें पैंतीस फुट फ्रंट यानी यूँ करके पैंतीस फुट और जो पैंसठ फुट है इसकी यूँ लेंथ बनती है। मरलों में बात की जाए तो आपका साइज़ बनता है दस मरला, और अगर गज़ों में बात की जाए यार्ड्स में तो बनता है आपका two hundred fifty square yard का प्लॉट, दस मरला का प्लॉट। इन प्लॉट्स की अभी फ्यूचर में जब देखेंगे कि विद इन नो टाइम ये डेवलप जिस तरह पोजेशनेबल हो गए हैं, एलिवेशन के लिहाज से इतना फेवरेट ब्लॉक नहीं है जिस तरह जी ब्लॉक है, जिस तरह एफ ब्लॉक है, sorry F block, E block, इस तरह ये फेवरेट ब्लॉक नहीं है। क्योंकि मैं आपको इसके बाद में स्ट्रीट व्यू भी बीच में ऐड करता हूँ, मैंने रिसेंटली ऐड किया था पहले, तो उस तरह सही बात बनी नहीं। मैं आपको इसको लाइट करता हूँ, मैं आपको ताकि आपको एक क्लियर अंडरस्टैंडिंग मिल सके कि इसका ओवरऑल जो व्यू है। ओके, ये ब्लॉक है। अब इसके स्ट्रीट व्यू में अगर लेट से मैं आपको लेके चलूँ, ये स्ट्रीट व्यू है, तो आपको नज़र आ जाता है ये पीछे बैक साइड पे ये जो आपको पहाड़ियाँ नज़र आ रही हैं, ये ब्लॉक ये ब्लॉक ई ब्लॉक की हैं। ये साइड पे देख लें, ये डी ब्लॉक की पहाड़ियाँ हैं, इस साइड पे देख लें, ये भी डी ब्लॉक है। ओवरऑल जितना ब्लॉक है एच ब्लॉक, तो इसमें कोई मैसिव आप कह लें कि हाइट नहीं है। हाँ लेवल ज़मीन है, डेवलप्ड है, पोजेशनेबल है। उसकी वजह यह कि ये एरिया सारा का सारा पहले से डेवलप्ड और पोजेशनेबल था। जब सोसाइटी ने इसको प्रिक्योर किया था तो ये सारा का सारा एरिया उस वक्त ही डेवलप और पोजेशनेबल था। इसको सोसाइटी ने सिर्फ स्ट्रीट की अलाइनमेंट जो है वो थोड़ी सी चेंज की थी, बाकी तमाम की तमाम चीज़ें वैसे की वैसे ही रखी गई थी। अलाइनमेंट की बात की जाए तो पहले यहाँ पे जो कि नेशनल हाउसिंग सोसाइटीज़ का यहाँ पे गेट आता था उसको रिमूव करके सोसाइटी ने यहाँ पे मेन रोड कर दिया 180 फीट का, और इस रोड के साथ यहाँ पे ज़ाहिर सी बात है कमर्शियल प्लॉट आने हैं, तो ये इस तरह से रोड एक्सटेंड होकर तकरीबन 250 फीट पर चला जाता है पार्किंग का एरिया मिला के। तो इस लिहाज से ये देखा जाए तो काफ़ी ज़्यादा इसकी एक लोकेशन वाइज अच्छी बात है, लेकिन इसकी जिस तरह स्ट्रीट व्यू है मैंने आपको दिखा दिया है, स्ट्रीट व्यू में इसकी बैक साइड वाले ब्लॉक की एलिवेशन अच्छी है, बाकी इस ब्लॉक की एलिवेशन उस तरह से अच्छी नहीं है। जैसे मैंने अब तो रिपीट कर देता हूँ उसी स्ट्रीट व्यू को कि ये ई ब्लॉक है तो आपको सारी ये हाइट यहाँ से फील हो जाती है कि कितनी हाइट है। इस ब्लॉक के सिर्फ यहाँ तो लेवल ज़मीन है, कुछ पार्ट की डिप्रेशन या फिलिंग वाले पार्ट है, लेकिन वो ज़ाहिर सी बात है हमने मैंने अपनी नज़रों से वो फिलिंग नहीं देखी, क्योंकि जो पिछली सोसाइटी नेशनल हाउसिंग सोसाइटी तो उन्होंने सारा काम पहले ही किया था। सोसाइटी ने सिर्फ इसकी कुछ अलाइनमेंट है जो capital smart city की मैनेजमेंट ने इसको चेंज किया है, बाकी तमाम की तमाम चीज़ें एज it is ही हैं। तो अगर इसको गूगल अर्थ पर थोड़ा सा मैप को रिवर्स करें तो आप इमेजेस देख लेंगे। ये जुलाई ट्वेंटी ट्वेंटी वन की इमेजेस हैं, then May twenty twenty one, okay, then आ जाता है आपका जनवरी ट्वेंटी ट्वेंटी वन, उसमें आप देख सकते हैं। थोड़ा मज़ीद रिवर्स करें तो यहाँ तक यह है आपका बनता जून सॉरी जुलाई 2020 की। जुलाई 2020 में इस जगह पे पुराना गेट था, यानी कि नेशनल हाउसिंग सोसाइटी का जो गेट था वो गेट बना हुआ था और साथ उसकी यही उसकी स्ट्रीट थी। सोसाइटी ने डायरेक्ट जो डेवलपमेंट स्टार्ट की थी वो इस मेन रोड की स्टार्ट की थी, इससे लेके इस पार्ट तक। तो ये वाला पार्ट जो ये स्ट्रीट्स हैं ये वैसे की वैसी ही थी, तो इसको सोसाइटी ने बस पूरी स्ट्रीट्स को तोड़ के इनकी बस अलाइनमेंट शिफ्ट की है। तो थोड़ा सा मजीद मैप रिवर्स करूँ, मैं मैप को जितना भी रिवर्स करूँ ये सारा एरिया वैसे ही नजर आएगा आपको, क्योंकि ये एरिया जो था पहले थोड़ा सा डेवलप हुआ हुआ था। सोसाइटी ने इसकी अलाइनमेंट बस चेंज करके स्ट्रीट्स का नया डिज़ाइन बनाया, नया लेआउट प्लान बनाया और उसके मुताबिक सोसाइटी ने इसको डिलीवर करना शुरू कर दिया। पहले मेरे ख्याल में यहाँ पाँच मरले की साइज़ की कटिंग थी, तो सोसाइटी ने यहाँ पे दस मरला और एक नाली कटिंग यहाँ पे ऐड कर दी। बारह मरले के प्लॉट भी हैं, कुछ कॉर्नर प्लॉट, और ये मेन रोड वाले जो प्लॉट हैं ये सबके सब प्लॉट वन कनाल के प्लॉट्स हैं। अब बात की जाए इस ब्लॉक में जो मेन अमेनिटीज़ हैं सोसाइटी की तरफ से अवेलेबल होंगी, एक तो इस ब्लॉक में एक लीनियर पार्क मौजूद होगा, ये वाला पार्क, और इसके सामने कमर्शियल और मस्जिद भी आ जाएगी, तो एक्सेस यहाँ से यहाँ तक मिल जाएगी। दूसरा जो पार्क है वो एक छोटा सा पार्क है, लीनियर पार्क तो नहीं है लेकिन खैर एक छोटा पार्क है यहाँ पे, ये स्ट्रीट सिक्स पे आता है, यानी जो दस मरला के प्लॉट है सारे पार्क फेस प्लॉट हैं। और इसके अलावा जो एक एक्सटेंशन आ जाती है पार्क की वो दो ब्लॉक्स के दरमियान में ही आ जाती है। यहाँ पे वाटर बॉडी भी है बीच में, मैं रिमूव कर देता हूँ, और साथ में यहाँ पे आपको देख सकते हैं कि यहाँ पे कुछ डी और डी और जी सेक्टर के दरमियान में ईजिली कनेक्टिविटी है, एक पार्क या ग्रीनरी वाला एरिया है। जब सोसाइटी इसको मुकम्मल रेनोवेट करेगी, इसकी ब्यूटिफिकेशन पे काम करेगी, ग्लोरिफिकेशन पे। कल परसों एक मेंबर का कमेंट था कि स्मार्ट सिटी का कंपैरिजन अगर आपने करना है तो आप न्यू मेट्रो सिटी खारियाँ से करें, तो वहाँ पे ग्लोरिफिकेशन काम बहुत ज़्यादा हुआ है। नो डाउट स्मार्ट सिटी ने ग्लोरिफिकेशन के काम पे कोई फोकस नहीं किया हुआ। मेरा ख्याल है इसको डेफिनेटली अगर अपने ब्रांड बनाना है तो इसके ग्लोरिफिकेशन वाले काम पे सेंस बनती है, इसको काम करें, लेकिन सोसाइटी ने ऐसा जिस पे कोई अभी तक उस तरह से फोकस नहीं किया हुआ। होपफुली सोसाइटी आने वाले दिनों में इस पर जब फोकस करेगी तो मेरा ख्याल है ये जो छोटे छोटे ये अमेनिटीज़ है ना, बीच में वाटर बॉडी है, पार्क है, तो इसको बड़ा अच्छा रेनोवेट किया जा सकता है, बड़ा अच्छा डिज़ाइन और बड़ा अच्छा एक आई सूदिंग होता है एक चीज़ कि आप देखते हैं आप चीज़ को पसंद आ जाती है। तो इस तरह की चीज़ मेरे ख्याल में फ्यूचर वाले दिनों में आगे ऐड होगी। तो ये ओवरऑल सेक्टर जी है, इसकी मैंने चार साइड्स का बता दिया, ओवरऑल लोकेशन का बता दिया, गेट एंट्रेंस के साथ है, इंतहाई अच्छी लोकेशन के प्लॉट्स हैं और तमाम के तमाम प्लॉट्स तकरीबन रेडी और पोजीशनेबल हैं। वो आपने मैप पे देख लिया अभी गूगल अर्थ लोकेशन पे, और इवन दो ये इमेजेस अपडेट नहीं, लेकिन फिर भी आपको क्लियरली आइडिया हो गया होगा कि जी ब्लॉक में इस वक्त डेवलपमेंट का स्टेटस कहाँ स्टैंड करता है। जी ब्लॉक के अंदर कोई कमर्शियल मार्केट नहीं है, जी ब्लॉक के अंदर कोई मस्जिद नहीं है, कोई क्या लें स्कूल नहीं है, तो जी ब्लॉक को नियर बाय ब्लॉक एफ और ई ब्लॉक से कनेक्टिविटी मिलेगी इन दोनों अम्यूनिटीज़ के लिए। ब्लॉक के अंदर ऐसी कोई कमर्शियल एक्टिविटी नहीं, जो कि बहुत अच्छी बात है। जी ब्लॉक को सिर्फ जो है कौन आएगा, जिन प्लॉट्स को एक नेगेटिविटी जाएगी जिन प्लॉट पे फ्यूचर में, वो ये वाले प्लॉट्स होंगे, plot number one to plot number fifty six, बल्कि इनफैक्ट सिक्सटी वन, क्योंकि इसके पीछे हाई राइज कमर्शियल आ जाएंगे ग्राउंड प्लस एट के, तो आपकी चालीस फुट की सिर्फ बीच में रोड है और चालीस फुट की रोड के पीछे बैक साइड पे आपके रेजिडेंशियल प्लॉट्स हैं। इवन दो ये सारे plot front back open plot हैं, यानी कॉर्नर प्लॉट काउंट होते हैं, लेकिन फिर भी आपको जब कमर्शियल साइड एडजस्टेंट हो जाएगा तो ये एरिया आपका वैसे ही जो मरी रोड है वैसे ही बन जाएगा, राजा बाज़ार बन जाएगा। तो मेरा नहीं ख्याल अगर आप इतने पैसे लगा के प्लॉट ले रहे हो तो आपको इन चीज़ों को इग्नोर करना चाहिए, नज़रअंदाज करना चाहिए। मेरा ख्याल है इन चीज़ों को बड़ा इंसिस्ट आप देखना चाहिए इन चीज़ों को, क्योंकि अभी जितने मेरे मेरे क्लाइंट जितनी हैं मैं उनको लोकेशन चूज़ करवा चुका हूँ। ये मैं जस्ट गुडविल कॉज के लिए वीडियो बना रहा हूँ, मेरा इसमें कोई पर्पज़ नहीं है कि आप यहाँ प्लॉट लें या ना लें, मेरे को मुझे कोई फ़र्क नहीं पड़ता, बिकॉज मैंने जिन जहाँ पे प्लॉट जब सोसाइटी से को ये ओवरसीज़ प्राइम लॉन्च हुआ था, हमने सोसाइटी से परचेज़ करके अपने क्लाइंट्स को दे दिए हैं, क्लाइंट्स को लोकेशन भी चूज़ करवा दी हुई है, तो I am good to go. आप अपने प्लॉट की लोकेशन अगर आपने चूज़ करनी है तो आपको अपने पॉइंट ऑफ व्यू से डिसीजन लेना है। आपने वो प्लॉट मुझे नहीं बेचना है, कल को जिसको भी बेचना है तो उसने आपको ये वाले पॉइंट जो है इनको लाजमी हाईलाइट करना है कि ये वाला प्लॉट जो है कमर्शियल फेसिंग है या इस तरह फेसिंग है, तो इस प्लॉट का नेगेटिव इंपैक्ट भी आ सकता है। So viewers this was it from today. अगर आपको capital smart city या Lahore Smart City में बुकिंग के हवाले से कुछ मालूमात चाहिए हो तो मेरा नंबर आपकी स्क्रीन पर अवेलेबल है, मुझे व्हाट्सअप कर सकते हैं। इसके अलावा अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगे तो please do like, comment and share, और हमारी वेबसाइट को विजिट करना मत भूलें W W W dot Makaan solutions dot com. Rizwan Cheema को दीजिए इजाज़त, अगली वीडियो तक के लिए खुदा हाफिज़।